कुवैत के मंगाफ क्षेत्र में स्थित इमारत में आग लगने की घटना में बड़ी संख्या में भारतीय लोगों की मौत हुई है। भारत सरकार घटना के पीड़ितों को सहायता मुहैया कराने की लगातार कोशिश कर रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आदेश के बाद विदेश राज्य मंत्री कीर्ति वर्धन सिंह कुवैत यात्रा पर गए। घटना में मारे जाने वाले लोगों के शव को भारत वापस लाया गया है। इस बीच अब कुवैत की कंपनी ने घटना में मृतकों के लिए मुआवजे का ऐलान किया है। जानकारी के मुताबिक कुवैत की एनटीबीसी कंपनी प्रबंधन ने मंगाफ क्षेत्र में जान गंवाने वाले मृतकों के परिजनों को 8 लाख रुपए के मुआवजा देने का ऐलान किया है। इसके साथ ही कंपनी ने बीमा राशि का जल्द से जल्द भुगतान करने साथ ही मृतकों के शवों को उनके गंतव्य तक पहुंचाने में मदद का भरोसा दिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बुधवार को कुवैत में आग लगने से कई भारतीयों की मौत के बाद एक समीक्षा बैठक की अध्यक्षता की और अधिकारियों को हर संभव सहायता मुहैया कराने का निर्देश दिया। पीएम मोदी ने सभी मृतकों के परिजनों को दो-दो लाख मुआवजा देने का ऐलान किया है। केरल सरकार भी मृतकों के परिजनों को 5 से 5 लाख रुपए मुआवजा देगी। कुवैत में हुए इस अग्निकांड को लेकर ये बात सामने आई है कि 6 मंजिला इमारत की रसोई में आग लगी थी, जिसने देखते ही देखते विकराल रूप ले लिया। इमारत में एक ही कंपनी के एक सौ पचानवे मजदूर रहते थे। मृतकों में अधिकतर केरल, तमिलनाडु और उत्तर भारतीय राज्यों के नागरिक हैं। इनकी उम्र 20 से 50 साल के बीच थी। कुवैत के गृह मंत्री शेख फहद अल यूसुफ अल सबा ने घटना की जांच के आदेश दिए हैं। साथ ही इमारत के मालिक और चौकीदार को गिरफ्तार करने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा कि आज जो हुआ वो कंपनी और इमारत के मालिक के लालच का नतीजा है। इस त्रासदी के लिए जिम्मेदारों को सजा मिलेगी।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।